आप चाय के शौकीन है और घड़ी घड़ी चाय पीना पसंद करते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है क्योंकि ये चाय आपको नुकसान भी पहुचा सकती है तो इस वीडियो में आज हम आपको चाय से जुड़े हुए बड़े नुकसान बताने वाले हैं वेल दोस्तों आप देख रहें NBT Live और मैं हूँ आपकी दोस्त सोनम तो अक्सर हम सुभा फ्रेश होने के लिए चाय का इस्तमाल करते हैं और बेड से उठने से पहले ही चाय हमें हमारे हाथ में चाहिए होती है लेगिन कि आप जानते हैं कि इस चाय का आपको कितना नुकसान जहिलना पर सकता है क्योंकि ये चाय आप सुभा उठकर खाली पेट पीते हैं चाय पीना नुकसान दायक नहीं है लेकिन चाय को किस टाइम पीना है और कैसे पीना है ये ज़्यादा important माना जाता है कई एक्सपर्ट्स भी मानते हैं कि अगर आप खाली पेट चाई पीते हैं तो आपको इसका नुकसान जहेलना पड़ सकता है तो क्या-क्या नुकसान है चलिए इस वीडियो को पूरे एंड तक देखेगा आपको पता चल जाएगा कि क्या नुकसान आपको होने बाले है तो पहला नुकसान यह है कि जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है यानि कि उन्हें बीपी की दिक्कत होती है उन्हें तो बैट टी कभी भी नहीं लेनी चाहिए इसे पीने के बाद उनका ब्लड प्रेशर और बढ़ सकता है क्योंकि चाए में कैफीन होता है और वो बॉड़ी में important nutrients नहीं पहुचने देता है जिस वज़े से काफी सारी दिल की बिमारियां हो सकती है इसलिए आपको खाली पेट बिलकुल भी चाए नहीं लेनी है अगर आपको BP की शिकायत है तो और वहीं अक्सर हम office में बैट कर या कहीं पर भी आजकल हमारे जीवन में इतने सारे tensions हैं इतने सारे stress हैं कि जिसे भगाने के लिए हम चाए पीते हैं और अगर हम सुभा सुभा खाली पेट इसे पी लेते हैं तो इससे और हमारा तनाव बढ़ सकता है दिरसल चाए में कैफीन की मातरा जादा होती है तो इससे आपकी नींद भाग सकती है आपको नींद नहीं आएगी तो आप और जादा सोचते रहेंगे कुछ न कुछ ऐसा जो आपको नहीं सोचना चाहिए और आपका स्ट्रेस लेवल जो बढ़ा सकता है इसलिए आप चाए बिलकुल भी ना पिए अगर आप खाली पेट है तो ये एक्सपर्ट भी सलहा देते हैं तो सुभा उटकर खाली पेट अगर आप चाए पीते हैं तो ये आपका डाइजे चाए पीते हैं और उसमें शुगर जादा होती है तो वो आपका शुगर लेवल बढ़ा सकता है इससे आपकी बॉड़ी में कहीं सारी ऐसी नसे हैं जिन्हें प्रॉपर न्यूट्रेंट की जरूरत होती है और वो उन तक नहीं पहुँच पाते हैं और इससे पर्मनेटली टाइबिटीज होने का खत्रा भी बढ़ सकता है तो इसलिए आप सुभा जब भी चाए पी तो उसमें शुगर की कौन्टिटी जादा ना रखें और चाए पीने से पहले कुछ हलका फुलका खा ले या बिसकेट या कुछ भी ऐसी चीज जिससे आपका पेट खाली ना रहे तो टेंशन बिलकुल मत लीजिए अगर आपको सुभा खाली पेट चाए पीने के आदत है तो इस आदत को आज ही छोड़ दीजिए ताकि आपकी जो इनर बॉड़ी है और आउटर बॉड़ी है वो दोनों ही फ्रेश रहें लेकिन बिना स्ट्रेस के तो दोस्तों ये वीड हुआ